अब आपका स्वागत है मैं हूँ आपका होश्ट हैं दोस्त जैसे कि आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में चुनाव आने वाले हैं और इस वक्त जो हैं सभी पार्टियां सक्रिया हो गई हैं अब से पहले सरकार किसी की होती है तो कोई ध्यान नहीं देता लेकिन अब सरकार बीजेपी की है तो प्रत्यक पार्टी घर पर जाकर यह साबित करना चाहती है कि उनकी हितेशी है जी हाँ इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज ललितपूर उत्रप्रदेश के अंदर जो है सोनिया गांधी जी की बेटी प्रेंका गांधी यानि राजीव गांधी जी की बेटी प्रेंका गांधी जो है आज ललितपूर पहुची है तो आईए आपको लेकर चलते हैं ल लुग माइन में खड़े-खड़े इनकी मृत्यू हुई है कि घाथ में खड़े खड़े एक दू दिन खड़े थे चार दिन के लिए खड़े कि जब राइन छोड़ते राइन छूट जाती है अगर खाने के लिए घर आए या घर किसी वज़े से घर आए तो लाइन चूट जाती है तो लगातार खड़े रहे किसी ने एक जन है जिनों खाना भी नहीं खाया था उनकी खड़े खड़े खाद के इंतजार में मृत्यू हो गए अब एक पूरी सुविधा होती है सरकार की खाद के वित्रण के ये तो सपश्ट है कि ये पूरी तरह से फैल हो गई है तो फैल क्यों हुई है क्योंकि जो काला बजारी करते हैं वो और अधिकारी और नेता सब साथगाट कर रहे हैं और जब आपकी बता रहे थे मुझे की एक बोरा मिल रहा है दो हजार के लिए एक बोरा खरीदने की ही हो रही है पचास की होती थी पहले अब 45 की है तो उसमें कम खाट भी दे रहे हो खाट का दाम बढ़ा भी रहे हो तो हमें क्या करेंगे बताओ आप इनकी इतनी समस्याएं हैं इतनी समस्याएं और सरकार सुन नहीं रही है आप जानते हैं किसान सड़क पे आ गया है महीनो सड़क पे हैं लेकिन कहीं भी इसकी सुनवाई नहीं है कहीं कुछला जा रहा है गाड़ी के नीचे तो कहीं इस तरह की चीजों से कुछला जा रहा है अच्छा यहां आते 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 आपने देखा कि अन्ना और यह क्या आवारा पच्छू है हर जगे यहां पे शायद अन् कि देन थी कि हमारी खेतों में पानी आया उसके बाद कम से कम खाद तो दिल्वा देते हमें तो सब कर्ज में हैं बिचारे ठाद नहीं मिल रही है पानी आया खेत में उन्हें सोचा कि कम से कम कुछ उपज होगी कुछ आगे बढ़ सकेंगे वह भी नहीं हुआ क्योंकि खाद झाल झाल झाल